ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की देवउठनी एकादशी की जानकारी दे रहे हैं कि इस, इस दिन देखिए बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग प्रारंभ हो रहा है। सूर्य का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 16 नवंबर से और सात ऐसी भाग्यशाली राशियां हैं जिनके लिए बहुत ही श्रेष्ठ संतान प्राप्ति के, धन प्राप्ति के, पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों, एकादशी का व्रत करने से सारे कार्य सिद्ध होते हैं। अगर आप धन की इच्छा रखते हैं, मान सम्मान चाहते हैं, संतान की इच्छा रखते हैं, किसी भी मनोकामना के लिए अगर आप इस एकादशी के दिन व्रत करते हैं तो निश्चित ही आपका किया गया व्रत और कोई भी उपाय निष्फल नहीं जाता है और इस दिन बहुत ही श्रेष्ठ सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, देवउठनी एकादशी का बहुत अधिक महत्व माना गया है क्योंकि इस दिन देखिए चार माह की निद्रा के बाद भगवान विष्णु जागते हैं और सृष्टि का संचालन करते हैं। एकादशी व्रत का हिंदू धर्म में विशेष महत्व माना गया है और देवउठनी एकादशी के दिन से ही देखिए मांगलिक यानी शुभ कार्य प्रारंभ हो जाते हैं, शादी विवाह के जो कार्य मतलब प्रारंभ हो जाते हैं और यह दिन बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु का विधि विधान से पूजन किया जाता है और साथ ही देखिए तुलसी माता का इस दिन शालिग्राम भगवान के साथ विवाह संपन्न किया जाता है। यह दिन बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है और कहा जाता है कि इस दिन कोई भी उपाय हम करते हैं तो निश्चित ही शीघ्र ही हमारी जो इच्छा है, मनोकामना है, वो पूरी होती है। दोस्तों, इस दिन किया जाने वाला एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं, आप अवश्य ही करें। आपकी जो भी मनोकामना है, जिस भी कार्य में अगर आपके बाधा आ रही है तो उसके लिए यह उपाय आप अवश्य करें। दोस्तों, एकादशी के दिन आपको श्री हरि भगवान का पूजन करना है और साथ ही देखिए सायकाल के समय पूजा का अधिक महत्व बताया गया है। तो सायकाल के समय आप अपने मंदिर की साफ सफाई करें और साथ ही श्री हरि भगवान का मतलब ऋतु अनुसार फल फूल अवश्य चढ़ाएं और साथ ही आपको जो उपाय करना है वहाँ पर आपको देखिए पांच दीपक जलाने हैं। आप थोड़े थोड़े चावल की ढेरी लगाएं और उनके ऊपर आपको पांच दीपक, चाहे तो वो तिल के तेल के हो, चाहे गाय के घी के हो या कोई सा भी घी ले सकते हैं, आप दीपक जलाएं और उनमें आपको एक एक रुपए का सिक्का रखना है। अगर आपके पास आंवला है, यानी जो हरा आंवला आता है, अगर आंवला है तो आप दीपक के पास एक एक आंवला भी अवश्य रख दें। और जिस भी मनोकामना के लिए आप ये उपाय कर रहे हैं उसको अवश्य ही बोलें, चाहे संतान की है, धन की है, पुत्र की है, नौकरी की है, जो भी आपके कार्य में बाधा आ रही है उसको बोलकर आप ये पांच दीपक सायंकाल के समय अवश्य ही जलाएं। और अपने घर के ईशान कोण में देखिए, अगर आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो क्योंकि जो ईशान कोण है वो संतान का माना जाता है, छोटे बच्चों का माना जाता है, तो वहाँ पर आपको एक दीपक अवश्य जलाना है। आप, आपको अपने घर के देखिए ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व जो दिशा होता है वहाँ पर उस कोने को साफ करके वहाँ पर थोड़ी सी चावल की ढेरी लगाकर आपको गाय के घी से, मतलब चाहे गाय का घी हो या कोई भी घी का दीपक आपको अवश्य जलाना है। उस दीपक में आपको थोड़ा सा केसर हो तो केसर, नहीं तो आप चुटकी भर हल्दी डालकर अपनी इच्छा बोलकर वहाँ पर वो दीपक अवश्य जलाएं। दोस्तों, अगर आप कार्तिक मास में दीपदान नहीं कर पाए हैं तो एकादशी का दिन सबसे ही श्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन दीपदान अवश्य करना चाहिए, यानी आपको 11 दीपक अवश्य जलाने चाहिए। दोस्तों, इस दिन देखिए तुलसी जी का मतलब विवाह होता है शालिग्राम भगवान के साथ, और कहते हैं कि जब 4 माह के बाद भगवान विष्णु जागते हैं तो वो तुलसी की सुनते हैं और तुलसी के नीचे अवश्य ही अपना मतलब जो भी आपकी इच्छा है उसको अवश्य बोलना चाहिए। तुलसी जी का पूजन करना चाहिए, उनके आगे दीपदान करना चाहिए और साथ ही तुलसी की 11 या फिर 108 परिक्रमा अवश्य लगानी चाहिए। दोस्तों, एकादशी से देखिए कार्तिक पूर्णिमा तक बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है और 7 भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको देखिए नवंबर से ही मतलब एकादशी से ही दिसंबर तक बहुत ही श्रेष्ठ धन प्राप्ति के, संतान प्राप्ति के और पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं, उसकी भी हम जानकारी दे रहे हैं। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे जो पहली राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए देखिए सूर्य की विशेष रूप से कृपा प्राप्त हो रही है, तो इनको मान सम्मान बढ़ेगा, आर्थिक क्षेत्र इनका मजबूत होगा, साथ ही संतान और पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। दूसरी जो भाग्यशाली राशि है वो है वृष राशि। वृष राशि के जातकों के लिए भी देखिए बहुत ही श्रेष्ठ समय प्रारंभ होने वाला है और संतान प्राप्ति के और धन प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बनेंगे। दोस्तों, अगली जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए संतान सुख के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। इस राशि के जातकों के लिए यह समय बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा। दोस्तों, अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों पर भी देखिए सूर्य की विशेष रूप से कृपा हो रही है। इनको देखिए आर्थिक क्षेत्र इनका मजबूत होगा, धन प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बनेंगे और साथ ही संतान सुख के भी बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। दोस्तों, अगली जो भाग्यशाली राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए भी यह समय बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। संतान प्राप्ति के और करियर के में तरक्की के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। दोस्तों, अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए भी यह समय बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। दिसंबर तक इनको बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। और अगली और आखिरी जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए संतान सुख के, धन प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बनेंगे, करियर में तरक्की के बहुत अच्छे योग प्रारंभ हो रहे हैं। दोस्तों, ये 7 भाग्यशाली राशियां हैं जिनको देखिए देवउठनी एकादशी से ही शेष लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को।